हमारे बाबा health चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना न भूले।
नमस्कार मित्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ नया कुछ बेहतर, जिससे आपके और आपके परिवार का कल्याण कर सकें। आज हम आपको बताने वाले हैं साबर मंत्र जो है वह है गुरु गोरखनाथ का मंत्र। गुरु गोरखनाथ नाथ परंपरा के जो है सर्वश्रेष्ठ जो है महान गुरुओं में गिने जाते हैं, इसलिए इनका जो मंत्र है वह बहुत ही पावरफुल है। और साबर मंत्र की जो रचना हुई है गुरु गोरखनाथ से ही जो है प्रारंभ हुई है और गुरु गोरखनाथ ही सर्वश्रेष्ठ जो है गुरु माने जाते हैं नाथ परंपरा के। हम आपको बताना चाहेंगे यह मंत्र किसी के ऊपर तंत्र विद्या मंत्र विद्या का प्रयोग किया गया है, उसके ऊपर किल किया गया, किल करने के जो है उसको किलित कर दिया जाए और उसको कैसे सुरक्षित किया जाए, उसके ऊपर उल्टनी पलटनी है तो उसको कैसे रिटर्न किया जाए, किया कराया उतारने के लिए। और आप रोगी हैं, रोग से परेशान हैं तो आपको कैसे अपनी सुरक्षा की जाए। यह जो हम मंत्र बताएंगे यह बहुत ही पावरफुल मंत्र है, जिसके प्रभाव से आप, हम पहले ही बता दिए हैं आपको कि इसके मंत्र जाप से आप किसी के ऊपर कुछ भी किया कराया आसानी से जो है पलट सकते हैं, उसको रिटर्न कर सकते हैं, उसको भेज सकते हैं और जो भी भेजा है उसके यहाँ पहुँचा सकते हैं। तो आपको करना क्या है, हम पहले आपको विधि बता देते हैं जो है, उसके बाद मंत्र का जो है वो बता देते हैं। सबसे पहले आपको सात जो है सात नदी का जो है पानी लेना है। अगर आप सात नदी का पानी नहीं मिल रहा है आपको सात जो है कुएं का पानी लेना है। अगर सात कुएं भी आपके यहाँ नहीं मिल तो आपको करना क्या है, आपको सात नल के पानी लेने हैं। सात नल के पानी से जो है रोगी को स्नान कराना है। जो रोगी है, जो पीड़ित है, जो रोग से ग्रसित है, जो तंत्र विद्याओं से ग्रसित है, जो तांत्रिकों के प्रभाव में पड़ गया है, जो बीमार पड़ गया है और उसकी तबीयत ठीक नहीं है, उसको सात कुएं के या सात नदी के या सात नल के पानी से जो है जो मंत्र हम बताएंगे उस मंत्र से उस पे पढ़कर उसको अभिमंत्रित करके उसको नहलाना है। तो आपको मंत्र आप जो है सिद्ध कर लेना है। मंत्र एक सौ आठ बार पढ़ने पे सिद्ध हो जाता है, लेकिन इसको उच्च समय जो है उस समय दीपावली, दशहरे या जो है जो ग्रहण काल लगता है उस समय इस मंत्र को सिद्ध करें, यह पूर्ण रूप से कार्य करेगा। और हम आपको बताना चाहेंगे, मंत्र हम एक बार पढ़ के सुना देते हैं और डिस्प्ले पे भी मंत्र दे देंगे, जिससे आपको आसानी हो और किसी भी प्रकार की कोई समस्या न पैदा हो। <clears throat> ओम वज्र में कोठा, वज्र में ताला, वज्र में बंधा दस्ते द्वार, तहाँ वज्र का लाया किवाड़, वज्र में चौखट, वज्र में कील, जहाँ से आया तहाँ की जावे, जान जाने भेजा जाको खाए, हमको फिर न सूरत दिखाया। हाथ फू हाथ को, नाक को, सिर को, पीठ को, कमर को, छाती को, जो जोखो पहुँचाए तो गुरु गोरखनाथ की आज्ञा पूरे मेरी शक्ति गुरु की भक्ति। तो यह जो मंत्र है यह बहुत ही पावरफुल जो है पूरा तीव्र मंत्र है और यह Sabar Mantra है और यह गुरु गोरखनाथ का मंत्र है। गुरु गोरखनाथ मंत्र का आप प्रयोग करके आप अपने जीवन में खुशहाली लाएं। इसी के जो है इसलिए हम आपको मंत्र देते हैं कि आप अपने जीवन में और अपने परिवार के जीवन में खुशहाली लाएं और मंत्र का प्रयोग करके आप सुखी रहें और आपके परिवार सुखी रहें। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं अभी तक किया है चैनल को सब्सक्राइब करें और यह वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करें। जय महाकाली, जय माता दी। भगवान भोलेनाथ सदा आप पर कृपा करें। गुरु गोरखनाथ आप पर सदा कृपा बनाएं। इस मंत्र का प्रयोग करके आप अपने जीवन में परिवर्तन लाएं। नमस्कार।